आ, कर चुके थे लास्ट क्लास में Redemption ऑफ डिबेंचर, और आज Redemption ऑफ डिबेंचर को हमें ख़त्म करना है पूरा का पूरा। तो आप लोगों के जो डाउट्स थे, आप लोगों ने कुछ ने पूछा था डाउट्स, मैंने वैसे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी दिया था आपको और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी दिया था आपको, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अ, फिफ्टीन भी दिया था आपको। तो जो डाउट है आप पहले वो पूछ लो, फिर हम आगे चलेंगे Redemption ऑफ debentures पे आगे। जो भी डाउट है क्लास फटाफट पूछ लो ताकि हम आगे चलें Redemption ऑफ डिबेंचर। और आज हम लोग जो डिबेंचर चैप्टर है वो ख़त्म करेंगे। क्लास क्वेश्चन नंबर थर्टीन, चलो थर्टीन क्वेश्चन तो मुझे कराना है वैसे भी, आ जाओ जरा क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। थर्टीन तो मैंने क्लास दिया नहीं था आपको, वो कराना है मेरे को। चलो थर्टीन भी कराऊंगा, नाइन भी कराऊंगा क्लास आपको, सिक्सटीन जो है वो भी मैं करा देता हूँ, नो इशू। चलो Redemption ऑफ डिबेंचर टॉपिक हम खत्म करते हैं आज। मैं समझ गया आपके डाउट्स, वो सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, don't worry. आ जाओ क्लास सब लोग। Redemption ऑफ debentures में सबसे पहले आप इस पे आओ, सबसे पहले आप क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाओ सब लोग। नंबरिंग वाइज क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो भी डाउट है वो सब कराऊंगा आपके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे सबसे पहले आ जाओ, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। उम्मीद है एंट्री आप सब लोगों ने अच्छे से लर्न कर लिया होगा अब तक। जर्नल एंट्री सारा का सारा अच्छे से आपने लर्न कर लिया होगा, समझ रहे हो बात को। जर्नल एंट्री ने कहा था आप अच्छे से लर्न कर लेना, वो आपने लर्न कर लिया होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सब लोग ध्यान समझो। डाउट्स आपके जो भी हैं वो मोस्टली क्वेश्चन तो आज हम करेंगे ही, वैसे भी आपके सारे क्वेश्चन फिनिश हो जाएंगे। अब शांति से नोटबुक निकाल लो और क्वेश्चंस को पढ़ते चलो मेरे साथ साथ। क्लास लास्ट क्लास में मैंने आपको कुछ बताया था, मैं दो मिनट रिवीजन करता हूं फिर आगे चलेंगे। मैंने कहा था कि आप जिस भी ईयर में डिबेंचर्स को रिडीम करोगे उस ईयर से पहले जो थर्टी फर्स्ट मार्च आएगा उस डेट पे डीआरआर आपको बनाना है, ठीक है, डीआरआर बनाना है, ठीक है। और डीआरआर बनाना है कंप्लीट अमाउंट का फिफ्टी परसेंट, सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट, मतलब जितना डिबेंचर आप रिडीम कर रहे हो उसका पच्चीस परसेंट अमाउंट जो है जितना भी डिबेंचर आप रिडीम कर रहे हो उसका 25% अमाउंट जो है उसका आपने डिबेंचर Redemption रिजर्व डीआरआर बनाना है। जो भी अमाउंट आप रिडीम करोगे क्लास पूरी लाइफ टाइम में उसका पच्चीस अमाउंट, पच्चीस परसेंट अमाउंट डीआरआर बनाना है और अगले ही दिन 1 अप्रैल को उसका 15% पैसा इन्वेस्ट कर देना है। लेकिन अगर आप आउट ऑफ कैपिटल debentures को रिडीम करते हो तो आपको डीआरआर नहीं बनाना, डीआरआई नहीं बनाना। अगर आप एक बैंकिंग कंपनी हो तो भी आपको डीआरआर और डीआरआई नहीं बनाना। अगर आप ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो which is regulated by the Reserve Bank of India तो भी आपको डीआरआर डीआरआई नहीं बनाना। तो ये सारी बातें। इसके अलावा अगर आपने कोई फुल्ली कन्वर्टेबल debentures दिए हैं, यानी कि अगर आपने debentures को कन्वर्ट करने वाले डिबेंचर इशू किए हैं तो भी आपको डीआरआर और डीआरआई से माफी है, एग्जम्पशन है, आपको वो नहीं बनाना। कल की क्लास लगता है सिम्मी आपने ली नहीं, मैंने आपसे पहले ही कहा था कल की क्लास में कि बैंकों के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे रिजर्व बने होते हैं। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि बैंकों के ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे रिजर्व होते हैं, like cash reserve ratio, statutory liquidity ratio. इसके अलावा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो है वो उनके प्रॉफिट पे भी 5% का अलग रिजर्व बनाता है ताकि बैंक डूबे ना। इतने रिजर्व ऑलरेडी हैं, इसीलिए बैंकिंग कंपनी को हम लोग क्लास उसके लिए डीआरआर नहीं बनाते। आउट ऑफ कैपिटल का मतलब भी मैंने कल समझाया था आपको कि जब हम लोग debentures को रिडीम करेंगे तो Redemption करने से पहले हम दोबारा शेयर इशू कर देंगे और शेयर इशू करके जो पैसा आएगा उससे डिबेंचर को रिडीम कर देंगे। इट मींस डिबेंचर रिडीम हो रहा है आउट ऑफ कैपिटल। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हो गया क्लास सारी चीजें। अच्छा, इसके बाद क्लास सुनो, तो अगर मान लो, बात को समझना, अब यहाँ पे क्या समझना है आपको कि अगर मान लो कोई debentures को चार तीन बार में रिडीम करेगा, मान लो कंपनी ने 3000 डिबेंचर इशू किए हैं, एक की कीमत 100 ईच, कंपनी ने 3000 डिबेंचर इशू किए हैं, एक की कीमत 100 है, बात को समझना, क्लियर है क्लास यहाँ तक? 3000 debentures हैं और एक की कीमत 100 है। जो क्लास मैंने आपको एक्सेप्शन बताया ना, उन कंपनीज को छोड़कर बाकी सबको डीआरआर बनाना है। Banking, All India Financial Corporation, out of capital और कन्वर्टेबल debentures, इनको छोड़कर बाकी सबके लिए डीआरआर बनाना है। ओके, तो कंपनी 3000 डिबेंचर इशू करेगी, एक की कीमत कितनी है 100। लेकिन जब कंपनी रिडीम करने की बारी आती है, जब क्लास रिडीम करने की बारी आती है तो पहली बार यहाँ पे रिडीम होगा, ठीक है, या तो मान लो साल के एंड में, ठीक है, साल के एंड में, मतलब कि 1000 डिबेंचर यहाँ पे रिडीम होगा हजार यहाँ पे रिडीम होगा और हजार यहाँ पे रिडीम होगा। इसका मतलब कंपनी debentures को रिडीम कर रही है कैसे? ड्रॉ ऑफ लॉट से। क्लियर है क्लास यहाँ तक? ड्रॉ ऑफ लॉट्स। अब ड्रॉ ऑफ लॉट्स का मतलब लॉटरी के बेसिस पे, थोड़े अभी कर दिए, थोड़े अगले साल कर दिए, थोड़े उसके अगले साल कर दिए। बहुत ध्यान से समझना, बिल्कुल लास्ट पार्ट करा रहा हूं, बिल्कुल लास्ट। और आज हम खत्म कर देंगे पूरा Redemption. और आपकी ड्यूटी है कि आप Redemption को खत्म करो। कल से हम लोग क्लास कैश फ्लो स्टेटमेंट की तरफ चल देंगे। सो प्लीज आज आप किसी भी तरीके से डिबेंचर Redemption खत्म करो। और जो कमिंग संडे आने वाला है, अभी जो संडे क्लास अब आएगा, आज तो ट्यूसडे है, अभी पांच दिन और है, जो संडे आएगा उस संडे को आपका पूरा कंपनी अकाउंट का टेस्ट होगा एग्जाम पैटर्न में ट्वेंटी मार्क्स का, बिल्कुल एग्जाम पैटर्न में होगा, ट्वेंटी मार्क्स वन आवर पूरा कंपनी अकाउंट का टेस्ट होगा, यानी कि issue of share, issue of debenture, redemption of debenture. और इससे पहले सैटरडे को मैं पूरा रिवीजन कराऊंगा आपको, और संडे को आपका कंपनी का टेस्ट हो जाएगा बीस नंबर का। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो आप लोग किसी भी तरीके से कंपनी को फिनिश करो, प्रैक्टिस करो हर टॉपिक्स की। ओके, चलो, कंपनी ने तीन हजार डिबेंचर इशू किए हैं, एक की कीमत कितनी है क्लास? सौ एक। लेकिन जब कंपनी रिडीम करेगी तो थोड़े इस साल करेगी, थोड़े उसके अगले साल और थोड़े उसके अगले साल, मतलब कंपनी ड्रॉ ऑफ लॉट से लॉटरी बेसिस पे थोड़ा थोड़ा करके debentures को रिडीम करेगी। क्लियर है क्लास यहाँ तक? थोड़ा थोड़ा करके डिबेंचर रिडीम करेगी। अब मान लो यहां पर आ जाओ, आप अगर इस डेट को रिडीम कर रहे हो तो इससे पहले जो इकतीस मार्च आएगा, इससे पहले जो इकतीस मार्च आएगा उस इकतीस मार्च को आपके पास डीआरआर में कितना पैसा पड़ा होना चाहिए? पच्चीस परसेंट। एंट्री क्या होती है? Statement of P and L account debit to DRR. तो सर पच्चीस परसेंट कैसे निकालेंगे? बहुत ध्यान से समझना क्लास सब लोग, प्लीज फोकस। तीन हजार डिबेंचर है, एक की कीमत सौ है, तो कितने रुपए लौटाने हैं क्लास? तीन लाख रुपए। तो इस तीन लाख का पच्चीस परसेंट अमाउंट जो है वो बन जाएगा डीआरआर। तो एंट्री पास होगी statement of P and L account debit to DRR. Clear है क्लास यहाँ तक? Statement of profit and loss account debit to DRR, ये एंट्री पास हो जाएगी। क्लियर है यहाँ तक? सेवेंटी फाइव थाउजेंड से डन, गुड अमित। अब उसके बाद देखते हैं, अब सुनो, अब अगले ही दिन, अगले ही दिन एक अप्रैल, एक अप्रैल जो अगले ही दिन आएगा, आपको क्या बनाना है? डी आर आई बनाना है, which is fifteen percent of the face value of debenture to be redeem in the next year. Clear है क्लास यहाँ तक? तो आप मुझे बात बताओ, अभी आप इस साल हजार डिबेंचर को रिडीम करोगे या तीन हजार डिबेंचर को रिडीम करोगे? सर इस साल तो हजार करेंगे, इस साल तो हजार करेंगे, तो हजार डिबेंचर कितने का एक है? सौ का एक है, तो हजार इंटू सौ कितना हो गया? एक लाख। और एक लाख का पंद्रह परसेंट जो है वो आपका बन जाएगा डीआरआर। एक लाख का पंद्रह परसेंट बनेगा पंद्रह हजार।
क्लियर है क्लास यहाँ तक? अब आप बोलोगे सर अभी तक तो हमने ये सीखा था कि तीन हजार डिबेंचर रिडीम कर रहे हो, सौ का एक है, तो सर ये बन गया तीन लाख। हम इसी तीन लाख का पच्चीस परसेंट निकालते थे, पिचहत्तर हजार बनाते थे डी आर आर, और हम इसी तीन लाख का पंद्रह परसेंट निकालते थे और पैंतालीस हजार बनाते थे डी आर आई। तो डी आर आई तो सर पैंतालीस हजार बनाते थे, आपने पंद्रह हजार बनाया, तो आप सुन लो अच्छे से, डी आर आई पैंतालीस हजार ही बनेगा लेकिन इकट्ठा नहीं बनता। डी आर आर हमेशा इकट्ठा बनता है, लेकिन जो डी आर आई है वो इकट्ठा सारा नहीं बनेगा। आप इस साल जितना रिडीम करोगे उतना ही पैसा अभी आप इन्वेस्ट करोगे। क्लियर है यहाँ तक? फिर एक साल बाद फिर एक अप्रैल को दोबारा डी आर आई बनेगा, ध्यान रखना डी आर आर नहीं बनेगा, डी आर आई बनेगा। तो डी आर आई कितना बनेगा, फिर से हजार इंटू सौ, अमाउंट बन गया एक लाख, और फिर एक लाख का पंद्रह परसेंट डी आर आई जो बनेगा वो बनेगा पंद्रह हजार। फिर अगले साल तीसरे साल दोबारा डी आर आई बनेगा, हजार डिबेंचर रिडीम कर रहे हो, सौ का एक, तो ये आ गया क्लास एक लाख, एक लाख का पंद्रह परसेंट बनेगा डी आर आई पंद्रह हजार। कहने का क्लास मेरा मतलब ये है कि जब भी आप डिबेंचर को ड्रॉ ऑफ लॉट्स में रिडीम करते हो, थोड़ा थोड़ा करके जब आप डिबेंचर को रिडीम करते हो, तो उस सिचुएशन में, उस सिचुएशन में डी आर आर तो पहली बार में पूरा का पूरा बना देना, लेकिन जो डी आर आई की एंट्री पास होती है, दो एंट्री, वो आप पहले साल जितना रिडीम कर रहे हो उसको बनाना, फिर उसको बेचना, फिर अगले साल जितना रिडीम कर रहे हो, फिर अगले साल बनेगा एक अप्रैल को, फिर वो बिकेगा, फिर अगले साल जितना रिडीम कर रहे हो, फिर एक, एक अप्रैल को बनेगा और वो फिर लास्ट में साल के एंड में बिकेगा। मतलब बना तो अभी भी पैंतालीस हजार ही है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके। ये रूल है क्लास जब हम debentures को रिडीम करते हैं क्लास ड्रॉ ऑफ लॉट्स में, यानी कि आगे आने वाले कई सालों में जब हम debentures को रिडीम करते हैं तब हम लोग क्लास ये एंट्री पास करते हैं, तब ऐसा होता है। ओके, तो ये क्लास debentures का रूल है, ये आपने क्लास ध्यान रखना है debentures का ये वाला रूल। ओके, चलो अब हम आते हैं क्लास जरा एक क्वेश्चन पे जो हमको अभी सॉल्व करना है। Come to question number six. सब लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाओ, सब लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाओ जल्दी से। क्लास एक क्वेश्चन कल मैंने छुड़वाया था आपको ताकि आज करा सकूं, तो आ जाओ जरा जल्दी से सब लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्या लिखा है पढ़ते हैं जरा, सब लोग समझना जरा क्लास क्या लिखा है। बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, आसान है। बस ये है कि इसके बारे में बताना था मैंने आपको कि डी आर आर तो एक ही बार में बना दिया जाता है पूरा पच्चीस परसेंट, लेकिन जो डी आर आई होता है, डिबेंचर Redemption इन्वेस्ट होता है, वो क्लास थोड़ा थोड़ा करके हम लोग क्या करते हैं, बनाते हैं। ओके चलो नेक्स्ट है क्लास क्वेश्चन नंबर सिक्स।
SRCC limited has issued 1 अप्रैल 2017 को कंपनी ने 20,000 डिबेंचर इशू किए हैं, एक की कीमत सौ रुपए each. Redeem by draw of lots, यानी लॉटरी निकालेंगे, थोड़ा अगले साल, फिर थोड़ा पैसा अगले साल, फिर थोड़ा पैसा अगले साल, जिसको जितना लेट लौटाएंगे उसको उतना ब्याज भी देते चले जाएंगे। क्लियर है यहाँ तक? अब इसमें लिखा है draw of lots under as under, इसमें लिखा है कि ड्यूरिंग द ईयर 31 मार्च 2018, अच्छा 31 मार्च 2018 को ये कितना रिडीम करेंगे? 15%। आप मुझे बताओ 20,000 डिबेंचर्स हैं, सब लोग ध्यान से समझना, 20,000 डिबेंचर्स हैं, एक की कीमत 100 है, तो 20,000 इंटू 100 कितना बनेगा? 20 लाख। 20,000 इंटू 100 कितना बनेगा? 20 लाख रुपए, यानी कि 20 लाख रुपए बनेगा 20,000 इंटू 100। अब ये 31 मार्च 18 को सारा रिडीम नहीं कर रहे, 31 मार्च 18 को ये सारा रिडीम नहीं कर रहे, सिर्फ 15% रिडीम कर रहे हैं। तो बच्चों बताओ 20 लाख का 15% कितना बनता है? सर 3 लाख। तो ये कितना रिडीम करेंगे? 3 लाख रुपए, यानी कि 20 लाख में से जो 20 लाख इन्होंने पब्लिक से उधार लिया है तो उसका ये 3 लाख रुपए जो है ये रिडीम कर देंगे। क्लियर है क्लास? अक्षदीप, आयुषी बिल्कुल ठीक है आपका, सिमी करेक्ट। अब फिर सुनो, फिर इसी 20 लाख का फिर 31 मार्च 19 को फिर 25% रिडीम करेंगे। क्लास 20 लाख का 25% मतलब एक चौथाई, और अगर हम 20 को 4 से डिवाइड देंगे तो कितना आएगा? 5 लाख। कैलकुलेशन जितना दिमाग से करोगे ना, दिमाग उतना तेज होगा और जल्दी कैलकुलेशन करेगा, रदर देन कि आप आंसर के लिए छोटी छोटी चीज़ों के लिए कैलकुलेशन करोगे ना, समय बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। और अकाउंट्स का पेपर 90% बच्चों से छूट जाता है, आप सबको पता होगा, इतना लेंदी आता है कि आता हुआ क्वेश्चन भी छूट जाता है। इसीलिए मैंने क्लास शुरू करते वक्त कहा था कैलकुलेटर का यूज़ बिल्कुल मत करना, वो आपकी कैलकुलेशन धीमी कर देता है। फिर 20 लाख का 15% दोबारा कितना रिडीम होगा? 3 लाख। फिर 20 लाख का 25% कितना रिडीम होगा? 5 लाख। फिर 20 लाख का 20% कितना रिडीम होगा? 4 लाख। तो आप इधर टोटल देखोगे तो ये 25 लाख रुपए रिडीम होगा। 5 5 10 और 10 और 4 14 3 17 3, सॉरी 20 लाख का पूरा का पूरा डिबेंचर्स क्या कर दिया हमने यहाँ पे रिडीम कर दिया। सबको क्लियर है क्लास यहाँ तक? डन। तो इस तरीके से हमने थोड़ा थोड़ा करके debentures को रिडीम कर दिया। Okay done. अब सुनो, अब सुनो सबसे पहली बात, सर डी आर आई कितना बनाना होता है? 15%। तो आप पूरे 20 सुनो मेरी बात, अगर मैं इस क्वेश्चन में बोलूं कि डी आर आर कितना बनाना है तो आप बोलोगे सर डी आर आर बनेगा 20 लाख का सीधा 25%। 20 लाख का 25% जो बनेगा वो कितना बनेगा? 5 लाख। 5 लाख रुपए का डी आर आर बनेगा, एक ही बार में बनेगा, पूरा का पूरा बनेगा। लेकिन क्लास, लेकिन सुन लो, जो डी आर आई है वो अभी पहली बार जितना रिडीम कर रहे हो ना उसका 15% बनाना है। तो 3 लाख का 15% कितना बनेगा? 45,000। 5 लाख का 15% फिर कितना बनेगा अगले साल? 75,000।
फिर तीन लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा? पैंतालीस हजार। फिर पाँच लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा? पिचहत्तर हजार। फिर चार लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा? साठ हजार। तो इस तरीके से बन तो पूरा बीस लाख का पंद्रह परसेंट तीन लाख ही गया है। अगर आप जोड़ोगे सबको तो बना तो उतना ही है, लेकिन इकट्ठे नहीं बनता है। डीआरआर तो एक ही बार में बन जाता है, उसका खेल एक ही बार में खत्म, पूरा का पूरा अमाउंट एक ही बार में डीआरआर बन जाएगा। लेकिन जो डिबेंचर Redemption इन्वेस्टमेंट है, डीआरआई है, वो थोड़ा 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 करके वो बनाया जाता है। जितना आप कमिंग ईयर में रिडीम करने वाले हो आप उस हिसाब से बना सकते हो। ठीक है क्लास यहाँ तक क्लास क्लियर हो गया यहाँ तक? तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। इस तरीके से आपको ये बनाना है। अब आते हैं डेट के ऊपर, सब लोग ध्यान से समझना, अभी खत्म नहीं हुआ है क्वेश्चन। अब आते हैं डेट के ऊपर, क्लियर है? अच्छा सुनो, अब मुझे जरा सब लोग जरा, मैं आपका ऑडियो जो है वो क्लास ऑन कर रहा हूँ, जरा आप सब लोग मुझे बताना, ठीक है, पीछे से शोर मत करना। इकतीस मार्च 2018 को डिबेंचर पहली बार रिडीम होगा। सुनो मेरी बात, 31 मार्च 2018 को डिबेंचर रिडीम होगा, तो इस डेट से पहले जो 31 मार्च आएगा वो कौन सा 31 मार्च आएगा मुझे बताओ। इस डेट से पहले
सर दो हजार दो हजार
सर इकतीस मार्च दो हज़ार
सत्रह में।
सत्रह।
सत्रह।
दो हज़ार सत्रह में।
सबका करेक्ट है क्लास, सत्रह आएगा। वेरी गुड, चैट में बता रहे हो क्लास सत्रह, बिल्कुल सबका सही है।
दो हजार सत्रह सर।
दो हजार सत्रह सर।
2017.
चलो वेरी गुड क्लास, बिल्कुल डन। अब सुनो मेरी बात, सुनना सब लोग अच्छे से, अब शांत रहना, सुनना पहले। तो 2017 को debentures रिडीम होगा, क्लियर है? सॉरी 2018 को डिबेंचर रिडीम होगा, लेकिन जो डीआरआर बनेगा वो कब बनेगा? 2017 को।
दो हजार सत्रह।
और जो डीआरआई बनता है, जो डीआरआई बनता है वो अगले ही दिन बनता है।
सत्रह।
तो अगला दिन कौन सा आएगा बोलो?
एक अप्रैल।
अगला दिन
एक अप्रैल दो हजार सत्रह।
एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह।
आ गई सबको बात समझ में? तो डीआरआर तो यहाँ बनेगा वो भी पूरा का पूरा, लेकिन जो डीआरआई है वो एक अप्रैल 2017 को बनेगा।
सर तीस अप्रैल भी बन सकता है ना?
बिल्कुल बिल्कुल तीस अप्रैल बना सकते हो, आपकी मर्जी है, आप एक अप्रैल को बना दो या तीस अप्रैल को बना दो, ये आपका क्लास मन है, जो आप बनाना चाहो वो बना सकते हो, कोई इशू।
पंद्रह अप्रैल को बना तो अगर।
देखो एक महीने से पहले कभी भी बना देना चलेगा, लेकिन होता क्या ना पता है कि लोग फॉलो या एक करते हैं तीस करते हैं, तो आप अगर पंद्रह सोलह सत्रह अठारह बनाओगे तो ठीक है, गलत नहीं है, पर वो थोड़ा सा अलग हो जाओगे बाकी सबसे। और टीचर कोई बहुत ज्यादा टैलेंटेड टीचर कॉपी चेक नहीं करते, मे बी उसको लगे अरे यार ये तो गलत बना दिया, तो आप बेहतर है कि वही रूट फॉलो करो जो सब फॉलो कर रहे हैं, या तो एक बना लो या तीस बना लो, और या तीस से
ओके।
जी सर।
पहले बना लो। क्लियर है यहाँ तक?
समझ गए।
चलो अब मेरा अगला क्वेश्चन, जरा थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर देना।
हम्म।
अब सुनो, 31 मार्च 2019 को अगर हम रिडीम कर रहे हैं तो इससे पहले का डीआरआर का डेट आता है, वैसे डीआरआर बनेगा नहीं, लेकिन हम सिर्फ डेट की कैलकुलेशन के लिए डीआरआर बनेगा इकतीस मार्च
एटीन को।
Thirty first
अठारह,
इकतीस मार्च 2018।
Thirty first eighteen.
तो एक
2018।
2018.
चार अठारह हो जाएगा ये।
2018.
क्लियर है क्लास? एक चार अठारह। अब समझ गए सब लोग? फिर अगला आएगा एक
Yes.
Yes, sir.
चार उन्नीस, एक चार बीस और एक चार इक्कीस।
इक्कीस।
आई होप कि क्लास सबको अच्छे से क्लियर हो गया। डेट, मैं डेट में बहुत फोकस कर रहा हूँ कि लास्ट टाइम पे बच्चों को डेट में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो डेट समझना बहुत आसान है। जो भी आपका डेट है उससे जस्ट पहला जो थर्टी फर्स्ट मार्च है वो तो डीआरआर के लिए बुक हो गया, अगले ही दिन डीआरआई बन जाएगा। तो इस तरीके से पूरा का पूरा देखो, आपने आंसर भी यहाँ पे दिया हुआ है, हिंट में पूरा आंसर दे रखा है। तो ये पूरा का पूरा आंसर और ये पूरा का पूरा डेट आपका बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर। आई होप कि क्वेश्चन अच्छा लगा होगा आपको और बेहतर तरीके से समझ आया होगा। पेपर में आता है तो थ्री मार्क्स से कम का नहीं आएगा ये क्वेश्चन। डन। तो ये हो गया क्लास Redemption की सारी की सारी बातें। ड्रॉ ऑफ लॉट्स का मैं एक और क्वेश्चन कराऊँगा आपको आज। इवन ड्रॉ ऑफ लॉट्स में मैं आपको आज एक अकाउंट बनाना भी सिखाऊँगा। समझ लो क्लास बात को, डिबेंचर अकाउंट जो पेपर में पूछा गया था। हालाँकि अगर मैं अपना ओपिनियन दूँ तो ड्रॉ ऑफ लॉट्स से क्वेश्चन चांस बहुत कम है आने के, लेकिन हम पूरी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना है। क्लियर है यहाँ तक? इसकी जर्नल एंट्री ना एक क्वेश्चन कराऊँगा आपको सेम टू सेम ऐसा ही, तब इसकी जर्नल एंट्री भी बता दूँगा, डोंट वरी, ठीक है। इसकी एंट्री बता दूँगा। अगर आप कहते हो तो क्लास मैं इसकी एंट्री भी करा देता हूँ आपको, ठीक है। मैं ओरली करा रहा हूँ आपको, ओरली करा रहा हूँ, ठीक है। आप लोग क्लास कर लेना एग्जाम, मतलब कि अपने घर पे आराम से बना लेना, क्योंकि मैं ओरली करा रहा हूँ, अदरवाइज टाइम बहुत लग जाएगा। क्लियर है? अब सुनते जाना, ओरली मैं धीरे धीरे समझा रहा हूँ, आपको समझ आएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। अब सुनना मेरी बात को क्लास। अब यहाँ पे एक और लास्ट चीज मैं समझा रहा हूँ क्लास, ठीक है, उसको समझ जाना तो आपका सारा टॉपिक वो क्लियर हो जाएगा। बात को समझना। मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक एग्जाम्पल दिया था कि मैं तीन हजार डिबेंचर को रिडीम कर रहा हूँ, एक की कीमत है सौ रुपये। क्लियर है यहाँ तक? लेकिन मैं पहले साल के एंड में हजार रिडीम करूँगा, अगले साल के एंड में फिर से हजार रिडीम करूँगा, फिर अगले साल के एंड में फिर से हजार रिडीम करूँगा। सब लोग बहुत ध्यान से समझना, ड्रॉ ऑफ लॉट्स खत्म ही हो जाना है समझ लो, फिर बुक का क्वेश्चन बना लेंगे। क्लियर है सर? तीन हजार डिबेंचर आपने इशू किए, हमें इशू की एंट्री आती है, हम कर लेंगे, ठीक है। फिर रिडीम करना है, रिडीम की एंट्री भी हमको आती है, हम कर लेंगे। Percentage debenture to debenture holder, debenture holder to bank. अब डीआरआर और डीआरआई की एंट्री बताओ सर कैसे करें, ठीक है, बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। तो मान लेता हूँ कि ये ईयर जो है वो है, मान लो ये आ गया एक चार सत्रह और ये आ गया इकतीस मार्च अठारह, फिर अगला ईयर है एक चार अठारह, ठीक है। अगला ईयर कौन सा होगा? अगला ईयर होगा एक चार अठारह इकतीस मार्च उन्नीस, फिर अगला ईयर होगा एक चार उन्नीस इकतीस मार्च बीस। लो मैंने डेट भी ले लिया आप लोगों की कंफर्टेबल के लिए। अब मैं इस क्वेश्चन में पहले आपको एंट्री पास करके दिखाऊँगा, फिर उस क्वेश्चन में आप सब लोग अपने आप बना लोगे। बी केयरफुल प्लीज, फोकस करो यहाँ पे। देखो अच्छा सर, पहली बार रिडीम कब कर रहे हैं? सर पहली बार रिडीम कर रहे हैं 31 मार्च 2018 को। तो इससे पहला कौन सा 31 मार्च आएगा? सर आएगा 31 मार्च 2017। इस डेट पे डीआरआर बनाना है। तो सर एंट्री तो आपने हमें सिखा रखी है, क्या? Statement of P and L account debit to DRR. बात समझ में आ गई क्लास? सब लोग पहले समझना, ओके। 31 मार्च 17 को हम पहली बार डीआरआर बनाएंगे, लेकिन मैंने क्या कहा था आपसे कि डीआरआर जब भी बनेगा पूरा का पूरा बनेगा। कितने डिबेंचर हैं क्लास? 3000। एक की कितनी कीमत है? 100। तो कितने रुपए आ गए? 3 लाख रुपए। और डीआरआर बनता है 3 लाख का, 3 लाख रुपए का 25%, ठीक है। तो 3 लाख का 25% जो बनता है वो बनता है 75,000, 75,000। बात आगे समझ। तो डीआरआर जो बनेगा statement of P and L account debit to DRR 75,000, 75,000। Clear हो गई बात यहां तक? डन। अब इसके बाद सुनो, अब अगले ही दिन, अगले ही दिन क्या बनेगा क्लास? अगले ही दिन बनेगा डीआरआई। सर लेकिन ये पूरा का पूरा नहीं बनाना है, कमिंग ईयर में कितने डिबेंचर रिडीम कर रहे हो? सर अभी तो हजार ही कर रहे हैं, अभी तो हजार डिबेंचर रिडीम कर रहे हैं, तो हजार इंटू सौ, हजार इंटू सौ कितने रुपए बन गए क्लास? हजार इंटू सौ एक लाख। और एक लाख का पंद्रह परसेंट जो बनेगा वो बनेगा क्लास डीआरआई। तो डीआरआई की एंट्री क्या होती है बताओ क्लास? डीआरआई की एंट्री क्या करते हो याद है? Debenture redemption investment account debit to bank. तो सर इन्वेस्टमेंट कितना करेंगे? पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। यही मैंने आपको उस समय भी समझाया था और यही अभी भी है। तो आपने क्या सीखा यहाँ पे कि सर डीआरआर तो हमें पूरा बना देना है, सोचना ही नहीं है कुछ, लेकिन डीआरआर हम उतना ही बनाएंगे जितना अभी फिलहाल इस साल में जितना रिडीम कर रहे हैं उसका आपने डीआरआई बनाना है। बात आगे समझ, डेट वाइज समझाऊंगा बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है, समझते चले जाना। अब आगे आते हैं। अब सर इसके बाद, अच्छा रिडीम कब कर रहे हो सर? रिडीम कर रहे हैं 31 मार्च 18। तो 31 मार्च 18 को हम इन्वेस्टमेंट को बेचेंगे। इन्वेस्टमेंट जो की थी 1 अप्रैल को, उसको साल के एंड में बेच देंगे। Bank account debit to DRI. अब यहां पे एक सवाल आ सकता है किसी बच्चे का, सर अगर आपने इन्वेस्ट किया, अगर आपने इन्वेस्ट किया तो जाहिर सी बात है आपको रिटर्न भी मिलेगा, भैया ब्याज वगैरह कुछ तो मिलेगा? सर बिल्कुल मिलेगा।
तो उसका क्या बच्चों, अगर वो क्वेश्चन में कहता तो हम उसकी भी एंट्री पास करते, लेकिन आज मैं आपको एक क्वेश्चन नंबर 14 कराऊंगा जो बच्चों ने पूछा है, सॉरी 13, तो मैं 13 में सिखा दूंगा आपको उसका इंटरेस्ट का भी कैसे करते हैं, डोंट वरी। बट फिलहाल इस क्वेश्चन में नहीं बोला है ऐसा कोई कि कितने परसेंट में इंटरेस्ट किया है, कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगा, तो वो बोला नहीं है, तो हम यही एंट्री पास करें। अगर बोलता तो मैं आपको 13 क्वेश्चन में वो भी करके दिखा दूंगा। फिलहाल आप अभी एंट्री पे फोकस करो, क्लियर है सर? पहली एंट्री समझ में आ गई, डीआरआर बना दिया हमने। अगली एंट्री भी समझ आ गई, उतना ही, उतना ही क्लास, गुड, उतना ही क्लास हम बनाएंगे जितना कमिंग ईयर में debentures को रिडीम करना है। आगे बात समझ, वेरी गुड। अब आगे सुनो जरा, अब हम debentures को बेच दिया हमने, सॉरी इन्वेस्टमेंट को बेच दिया, अब debentures को रिडीम करेंगे। तो रिडीम करने की एंट्री क्या होती है? Percentage debenture account debit to debenture holder account. तो कितना डिबेंचर रिडीम कर रहे हो? 1000 डिबेंचर रिडीम कर रहे हो, 100 का एक, पूरा 3000 डिबेंचर रिडीम नहीं कर रहे अभी, 1000 डिबेंचर रिडीम कर रहे हो, 100 का एक तो 1 lakh. Percentage debenture to debenture holder. अगली entry debenture holder account debit to same date पे। आप डेट फोकस करो, देखो सीधी सी बात है, यहां से लेकर नीचे की सारी एंट्री एक ही डेट पे होती है, Redemption की डेट पे। Debenture holder to bank, debenture holder को 1 लाख रुपए दे दी, 3 लाख रुपए लौटाने थे, पहली किस्त आपने 1 लाख रुपए की लौटा दी पूरी की पूरी। आगे क्लास बात यहां तक, percentage debenture to debenture holder, debenture holder account debit to bank. सब लोग जरा अब आ जाओ, मैं इसीलिए करा रहा हूं, सब लोग प्लीज अटेंशन दो यहाँ पे, जल्दी से जल्दी से क्लास सुनो। एक लास्ट एंट्री सब लोग सुन लो, यहाँ पे कोई गलती नहीं करेगा। लास्ट एंट्री क्या होती है बोलो? DRR to GR. Last entry क्या होती है? DRR to GR. सब लोग ध्यान से मेरी बात को सुनना, ध्यान से, यहीं पे गलती होती है इसलिए मैं 100 बार बोल रहा हूं, यहां पे गलती बिल्कुल मत करना। सर सारी चीज समझ आ गई, अब डीआरआर टू जीआर में कितना अमाउंट डालेंगे? यहां पे यह है क्वेश्चन कि सर डीआरआर टू जीआर में कितना अमाउंट डालना है। तो आप सब लोग जरा मेरी बात ध्यान से सुनो, डीआरआर टू जीआर कितना अमाउंट डालना है, सुनो मेरी बात। सर 3000 डिबेंचर रिडीम कर रहे हैं, 100 का एक तो बन गया 3 लाख, डीआरआर आपने बना दिया 75,000 रुपए, 75,000 रुपए आपने डीआरआर बना दिया। और सर कल तक आपने यही सिखाया था, कल तक आपने सर हमें यही सिखाया था कि जितना डीआरआर बनता है उतना ही डीआरआर क्लोज होता है। अगर बना 75,000 तो क्लोज भी 75,000 होगा, मैंने बिल्कुल सही कहा था।
क्लोज भी पिचहत्तर हजार होगा। लेकिन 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 एक बार में नहीं होगा। अभी फिलहाल अभी फिलहाल मैं डालूंगा पच्चीस हजार, फिर अगले साल पच्चीस हजार, फिर अगले साल पच्चीस हजार। सर तीन बार क्यों? क्योंकि रिडीम तीन बार कर रहे हैं। समझ रहे हो क्लास बात को? तीन बार इसलिए क्योंकि रिडीम जो कर रहे हैं हम उसको तीन बार कर रहे हैं। सर ये कैसे निकाला आपने? देखो अगर ये पिचहत्तर हजार रुपए, अगर ये पिचहत्तर हजार रुपए जो हैं ये तीन हजार शेयर के लिए, सॉरी डिबेंचर के लिए हैं। अगर ये पिचहत्तर हजार तीन हजार डिबेंचर के लिए हैं, क्लास सॉरी इस तरीके से करेंगे, अगर तीन हजार डिबेंचर के लिए पिचहत्तर हजार रुपए डीआरआर में डाला है तो हजार डिबेंचर के लिए कितना डालोगे? याद है शेयर वाला चैप्टर सबको याद आ गया होगा, यूनिटरी मेथड मैंने कहा था आपसे कि इस तरीके से करना। बच्चे कहते हैं नहीं सर ये वाला हमें अच्छा नहीं लग रहा, हमें एक और तरीका पता है। कौन सा? कहते हैं सर देखो हजार डिबेंचर आप अभी रिडीम कर रहे हो, एक की कीमत कितनी है सौ, तो हजार इंटू सौ बन गया सर एक लाख रुपए। हजार इंटू सौ कितना बन गया एक लाख रुपए। और जो डीआरआर बनाते हो सर आप वो कितना बनाते हो पच्चीस परसेंट, तो एक लाख का पच्चीस परसेंट कितना आ गया पच्चीस हजार। मर्जी आपकी, कैसे भी कर लो, या पिचहत्तर हजार तीन हजार के लिए है, डिवाइड दे दो पिचहत्तर हजार को तीन हजार से। अगर ये पिचहत्तर हजार तीन हजार के लिए तीन से डिवाइड दे दो, इंटू हजार कर दो, तब भी आंसर पच्चीस हजार आएगा। जैसे तुम्हारी मर्जी वैसे कर लो, आंसर पच्चीस ही आना है, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई दिक्कत आएगी। क्लास बिल्कुल हर्षित भेज दूंगा, don't worry. अभी बस आप समझने में फोकस करो, आगे सबको बात समझ। तो ये हमारा हमारा समझ लो पूरा चैप्टर खत्म हो गया, अब कुछ नहीं बचा इसके अंदर। चलो मैं सारी चीजें एक बार रिपीट करूंगा फिर से। अभी तो एंट्री बहुत है, अभी तो एक ही साल की एंट्री हुई है पास। क्लास सुनो, यही सेम एंट्री सुनना कहां से कहां तक, यही सेम एंट्री डीआरआर से नहीं, यहां से लेकर यहां तक, यही same to same entry second year में भी पास होगी, यही same to same entry third year में भी पास होगी। इसीलिए ड्रॉ ऑफ लॉट्स बोर्ड के पेपर में बहुत कम पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि यार एक ही एंट्री आपसे बार बार करवा रहे हैं, तो इसीलिए कम पूछा जाता है। लेकिन मेरा काम सिखाना है, बुक में है, टॉपिक में है, सिलेबस में है, तो मैंने आपको सिखा दिया। क्लियर है? हालांकि इस साल जो 2021 के बच्चे पेपर देंगे उनके इस साल सिलेबस रिड्यूस में ये चीज़ कट गई है, बट आपके में है तो आपको मैंने पूरा सिखा दिया है। मेरी बात समझो, दूसरे साल थोड़ी डीआरआर बनेगा, बात को समझना, दूसरे साल थोड़ी डीआरआर बनेगा, डीआरआर तो पूरा बना चुके हो, दूसरे साल डीआरआई बनेगा, डीआरआई बिकेगा, रिडीम होगा, डीआरआर टू जीआर में जाएगा। तो दूसरे और तीसरे साल ये एंट्री पास होगी। चलो मैं फिर से लाइन बाय लाइन कहानी की तरह सुनाता हूं। सबसे पहले डीआरआर पूरा बना देना, फिर डीआरआई उतना बनाना जितना कमिंग ईयर में रिडीम हो रहा है, फिर डीआरआई को बेचना, फिर डिबेंचर को रिडीम करना, और लास्ट में डीआरआर टू जीआर उतना ही डालना डीआरआर टू जीआर में जितना अमाउंट क्लास आपने रिडीम किया है उसका 25%।
I hope all clear, सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा अपना ये वाला एग्जाम्पल। तो अच्छे से क्लासेस की प्रैक्टिस कर लेना आप लोग, मैंने ग्रुप में इसका स्क्रीनशॉट भेज दिया है, तो आप अच्छे से सब लोग जो है इस टॉपिक को बना लेना। चलो अब मैं आपकी सहूलियत के लिए एक और एग्जाम्पल दे रहा हूँ और आपको मुझे सिर्फ इतना बना, बताना है कि डीआरआर कितना बनेगा और कितना क्लोज होगा। बनता तो एक ही बार में है लेकिन क्लोज में लफड़ा है, क्लोज एक बार में नहीं होता है, क्लोज थोड़ा थोड़ा करके होगा। बंद तो एक ही बार में जाता है डीआरआर, लेकिन जब क्लोज करते हैं क्लास तो क्लोज उसको हम थोड़ा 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 करके करते हैं क्लोज। ओके चलो चलो एक क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन है, आप जरा मुझे बताओ, ठीक है। यहाँ पे करते हैं, अब तो एंट्री उम्मीद है आप समझ जाओगे। 31 मार्च 2015 हमने कंपनी ने रिडीम करने हैं टोटल, टोटल रिडीम करने हैं चालीस हजार डिबेंचर। टोटल रिडीम करने हैं चालीस हजार डिबेंचर, एक की कीमत कितनी है 100। तो पहली बार ये रिडीम करेंगे 31 मार्च 15 को, दूसरी बार रिडीम करेंगे 31 मार्च 16 को, तीसरी बार रिडीम करेंगे 31 मार्च 17 को। 16 16 8, ठीक है। चलो मेरा पहला क्वेश्चन, जो मैं क्वेश्चन पूछूँगा सिर्फ उसका आंसर देना। पहला क्वेश्चन 31 मार्च 2014 को, आपको पता है ना क्लास, पहली बार यहाँ रिडीम कर रहे हो तो इससे पहले जो 31 मार्च आएगा वो 14 आएगा। 31 मार्च 14 को डीआरआर कितने रुपए का बनेगा, सोच समझ के, नॉट हरी। 31 मार्च 2014 को डीआरआर कितने रुपए का बनेगा, कम ऑन फटाफट बताओ। हर्ष भाई 25% तो दुनिया को पता है यार, अमाउंट पूछा है, 25% बता रहे हो यार, अमाउंट पूछा है। राधिका 25% सबको पता है, अमाउंट बताओ। कुछ का 10 लाख आ रहा है, कुछ का 40 लाख आ रहा है, मतलब दिमाग में बात गई नहीं अभी। मैं पूछ क्या रहा हूं आपको, आप बता क्या रहे हो। आईफोन 40 लाख का 25% सही है आपका बेटा, पर आपका नाम आईफोन थोड़ी है, आपका नाम तो कर लो चेंज भाई। आईफोन है अच्छी बात है, पर नाम तो डाल लो, आपकी पहचान तो नाम से है।
सबका अलग अलग आंसर आ रहा है, दस लाख आ रहा है, लेकिन मेजोरिटी बच्चों का दस लाख आ रहा है। और मैं आपको बता दूं सही आंसर जो है इसमें, सही आंसर जो है वो दस लाख रुपए है। सही आंसर जो है क्लास वो दस लाख रुपए है। मेजोरिटी स्टूडेंट्स का अब सही है। क्लियर है क्लास? भाई हर्ष गलत है, पक्का बोल रहे हो और गलत बोल रहे हो। भाई आप सोचो कितने डिबेंचर हैं आपके? सर चालीस हजार डिबेंचर हैं, एक की कीमत कितनी है? सौ। चालीस हजार इंटू सौ कितना बन गया? चालीस लाख। और डीआरआर कितना बनता है? पच्चीस परसेंट। इतना समझाया भाई, इतना समझाया, फिर भी गलत कर रहे हो यार, इतना समझाने के बाद भी। तो चालीस लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनेगा? दस लाख। चालीस लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनेगा? दस लाख। तो ध्यान रखना डीआरआर एक ही बार में बनेगा पूरा का पूरा दस लाख। समझ गए बात को? आईफाज वेरी गुड, करेक्ट है। अब सही है तनु, ठीक है, सबका सही है क्लास। अब मेरा अगला क्वेश्चन, कोई गलती नहीं करेगा, कोई गलती नहीं करेगा। अगले क्वेश्चन, एक अप्रैल 2014 को डीआरआई कितना बनेगा? फटाफट, कोई गलती नहीं करेगा। एक अप्रैल 2014 को डीआरआई कितना बनेगा? सब लोग गलती मत करना। ऋतिक जायसवाल का बिल्कुल सही है आंसर। अजिंक्य करेक्ट है, दो लाख चालीस हजार। मतलब अब आ रहा है समझ, अपने आप छाप के मत लिखना कोई, अपनी मेहनत से लिखो। सिम्मी हेमंत करेक्ट है। श्रेयांश सोलह लाख का पंद्रह परसेंट करेक्ट है, बट अमाउंट बता देते ज्यादा खुशी होती। Pranjay correct, Radhika correct, Roshan correct. अब आ रहा है सबका आंसर सही, ठीक है, अब सबका सही है क्लास। कार्तिक, अनिश्री सबका ठीक है, अमित भाई करेक्ट है बिल्कुल। तो यानी कि हम सर अभी कितना रिडीम कर रहे हैं? सोलह हजार डिबेंचर, एक की कीमत कितनी है? सौ, तो सोलह हजार इंटू सौ हम कितना रिडीम कर रहे हैं फिलहाल? सोलह लाख, और वो बनता है पंद्रह परसेंट डी आर आई। तो सोलह लाख का पंद्रह परसेंट सर निकाल लिया, जो आ गया दो लाख चालीस हजार। वेरी गुड, बिल्कुल कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है और आपको मजा भी आ रहा होगा आप क्वेश्चन का आंसर देने में, ठीक है क्लास। अ, संस्कृति छह लाख का पंद्रह परसेंट नहीं है, सोलह लाख का पंद्रह परसेंट है, मेक it correct, okay. तो ये आ गया क्लास आपका आंसर। अब मेरा तीसरा क्वेश्चन, कोई गलती नहीं करेगा क्लास यहाँ पे, लास्ट बस रुक जाओ अभी, सोलह करेक्ट, ठीक है, अब शांत हो जाओ। अब अगला आंसर दो सब लोग, अगर ये आपका सही है इट मीन्स परफेक्ट, फिर मैं आगे चलूंगा। ये आपका अगर सही है, मेरे लास्ट क्वेश्चन, इकतीस मार्च 2015 को रिडीम तो कर देंगे सोलह लाख रुपए, लेकिन इकतीस मार्च पंद्रह को हम एक और एंट्री पास करते हैं D R R to G R, उसमें कितना अमाउंट आएगा? इकतीस मार्च पंद्रह को डीआरआर जब क्लोज करेंगे डीआरआर टू जीआर, उसमें कितना अमाउंट आएगा ये बताना है आपको। चलो ये देखते हैं कौन सही बताता है क्लास। जो सही बताएगा क्लास परफेक्ट बच्चा होगा वो एकदम। चलो फटाफट बताओ, सोच समझ के, आपको पता है दिमाग लगा के, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं, हड़बड़ाहट बिल्कुल नहीं, ठीक है। सोच समझ के क्लास आपने बताना है।
कम ऑन फटाफट। हर्ष का, संस्कृति का, आईफोन सब गलत है। चिरंजीव का सही है बिल्कुल चार लाख, हेमंत का सही है चार लाख। अब लगाओ दिमाग यार, क्या कर दिया आपने, पता नहीं गलत क्यों बताते हो यार, ऐसे अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सही बताया करो आंसर। अब सबका सही है क्लास, उम्मीद है अपने आप बता रहे हो, छाप के नहीं बता रहे। अपूर्वा बिल्कुल सही है, तनु सही है, श्रेयांश सही है, ऋतिक, सूरज, सबका आंसर अब सही आ रहा है चार लाख। बच्चों दस लाख कहाँ बता रहे थे शुरू में आप? हर्ष मैं समझाता हूं, देखो अभी तो समझाया आपको। आप रिडीम कितना कर रहे हो फिलहाल इस साल में? सोलह हजार डिबेंचर, एक की कीमत कितनी है सौ, तो ये बन गया आपका सोलह लाख। और डी आर आर कितना बना होगा? पच्चीस परसेंट, सोलह लाख का पच्चीस परसेंट चार लाख, चार लाख। अगर आपको ऐसे नहीं समझ आया तो दूसरा तरीका समझ लो। डी आर आर, अच्छा आप मेरी बात सुनो, आप जो डिबेंचर को रिडीम कर रहे हो वो कैसे कर रहे हो? सोलह हजार कर रहे हो पहले, फिर सोलह हजार कर रहे हो, फिर आठ हजार कर रहे हो। बात को समझ रहे हो? सब लोग समझना, जिनका आ गया वो भी, जिनका नहीं आया वो भी, सब लोग समझो। सब लोग ख्वाहिश ऐसे नहीं आया आंसर जो बता रहे हो आप, ये चार लाख ऐसे नहीं आया जैसे आप बता रहे हो। ठीक है क्लास, मैं बता रहा हूँ, समझो जरा कैसे आया है। ये चार लाख आ गया पर ऐसे आया है, पहले Redemption करेंगे सोलह हजार, फिर अगले साल सोलह हजार, फिर आठ हजार, यही तो है। देखो पहले सोलह हजार रिडीम करेंगे, फिर सोलह हजार, फिर आठ हजार। तो अगर हम इसका रेशियो बना दें तो आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, तो रेशियो क्या आ गया? Two by five, two by five, one by five. Clear है यहाँ तक? प्लस टोटल डीआरआर आपने कितना बनाया ऊपर चेक करना। टोटल डीआरआर सर हमने बनाया दस लाख का। टोटल डीआरआर कितना बनाया हमने? दस लाख का। तो दस लाख का टू बाई फाइव जो बनेगा वो क्लास आपने क्या करना है, पहले साल क्लोज करना है। तो दस लाख का टू बाई फाइव कितना बनेगा? चार लाख। पहले साल चार लाख क्लोज होगा। फिर दूसरे साल दस लाख का टू बाई फाइव कितना क्लोज होगा? चार लाख। तीसरे साल दस लाख का वन बाई फाइव कितना क्लोज हो जाएगा? दो लाख। ठीक है, तो टोटल मिला के कितना बनाया था आपने? दस लाख। और क्लोज भी कितना कर दिया आपने? दस लाख। हो गया मैच, चार चार आठ दो दस, हो गया मैच। उम्मीद है अब आपको समझ आ गया होगा। नहीं तो कौन सा तरीका, शेयर वाला तरीका भी समझा देता हूं, सारे तरीके समझ लो, डोंट वरी। अगर, अगर चालीस हजार शेयर के पीछे आपने दस लाख रुपए डीआरआर बनाया है, तो अगर आप फिलहाल सोलह हजार डिबेंचर को रिडीम करते हो तो दस लाख अगर चालीस हजार के लिए है तो सोलह हजार के लिए कितना होगा? तो सॉल्व करना जरा, कितना बनेगा? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार एक कम चार, चार चौके सोलह, और एक लाख इंटू चार आ गया चार लाख। यार कैसे भी कर लो, मैथमेटिक्स कैलकुलेशन है, सिंपल कैलकुलेशन, आपकी मर्जी, कैसे भी कर लो, आंसर उतना ही आना है। मतलब हम डब्बे के अंदर डाल तो एक ही बार में देंगे, लेकिन निकालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। क्लोज हम जो करेंगे वो थोड़ा थोड़ा करके करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? करेक्ट है हर्ष, वेरी गुड, समझ गए आप लोग। तो उम्मीद है सबको समझ आ गया होगा अपने इस एग्जाम्पल में। तो ये जो एग्जाम्पल क्लास मैंने कराया आपको, ये भी क्लास मैं ग्रुप में भेज देता हूँ, ताकि फ्री टाइम निकाल के देखो आज इसमें स्ट्रांग हो जाना अच्छे से, फ्री टाइम निकाल के आज इसको स्ट्रांग कर लेना। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। अभी तक हमने बहुत सारा एक घंटे तक समझ लो हमने इधर उधर की बातें कर ली, कॉन्सेप्ट लेकिन हमारा परफेक्ट हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं क्लास इसके बाद अपने सवाल पे। ओके चलो बहुत हो गया, अब आते हैं क्लास क्वेश्चंस पे। अब आते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स तो हो ही गया था, अब आते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। तो अब मुझे क्वेश्चन आपको कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही आप समझ जाओगे। सब लोग नाइन क्वेश्चन पे जाओ, कम टू क्वेश्चन नाइन। अभी जिनको थोड़ा बहुत और डाउट है वो नाइन से क्लियर हो जाएगा, भाई वही करा रहा हूँ, don't worry, मुझे पता है सब चीज़। नाइन्थ पे आ जाओ सब लोग, कम ऑन। चलो अब नाइन्थ क्वेश्चन को सब लोग पढ़ते हैं और यहाँ पे आपके और भी डाउट्स क्लियर करूंगा। क्लियर है? कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर क्वेश्चन में लिखा रहता है पास नेसेसरी जर्नल एंट्री, तो हम किस किस चीज़ की एंट्री पास करें? अगर क्वेश्चन हमको ये कह दे कि इशू की एंट्री पास करो तो हम इशू की एंट्री पास करेंगे। क्वेश्चन कहेगा Redemption की एंट्री पास करो तो हम Redemption की एंट्री पास करेंगे। लेकिन क्वेश्चन ये कह रहा है क्लास, क्वेश्चन ये कह रहा है कि जर्नलाइज द जर्नलाइज करो, नेसेसरी एंट्री पास करो, तब आप वो सारी एंट्री पास करना जो किताब में, सॉरी, जो क्वेश्चन में हो रहा है, जो क्वेश्चन में हो रहा है सिर्फ उसकी एंट्री पास करना जब बोलेगा जर्नलाइज। क्लियर है क्लास यहाँ पे? चलो अब सब लोग जो है इसको मैच करो, सब लोग अच्छे से समझना। कहते हैं कि कंपनी के पास डिबेंचर 31 मार्च 18 को डिबेंचर है 6 लाख रुपए के। कंपनी के पास 31 मार्च को ये रुपीज है, कुछ ऐसा सीन हो रहा होगा, 6000 डिबेंचर हैं, 100 का एक, मतलब कंपनी के पास जो डिबेंचर हैं वो 6 लाख रुपए के हैं। कंपनी के पास जो डीआरआर है, डिबेंचर Redemption रिजर्व, वो कितने का है क्लास? वो 50,000 का है। और कंपनी के पास प्रॉफिट पड़ा हुआ है 3 लाख का। इस चीज से हमें कोई लेना देना नहीं है, बस ये बता रहा है कि कंपनी के पास 3 लाख रुपए का प्रॉफिट पड़ा हुआ है।
कंपनी के पास मुनाफा कितने का पड़ा हुआ है, इस साल कंपनी ने कितना कमाया, तीन लाख। खैर उस चीज से हमें कोई मतलब नहीं है। अच्छा मेरी बात को सुनना, अगर 31 मार्च 18 को तुमको रिडीम करना है, क्लियर है क्लास? आगे पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। On the date the company decide to transfer एक लाख ऑन डीआरआर। अच्छा एक मुझे बात बताओ, कंपनी खुद ही डिसाइड कर रही है कि एक लाख रुपए डालना है। अच्छा हम लोग ना अपनी तरफ से चेक कर लेते हैं, छह लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनेगा भाई? डीआरआर कितना बनता है? डीआरआर पच्चीस परसेंट बनता है ना, तो छह लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनता है बच्चों? डेढ़ लाख। क्लास देखो, जब भी मैं बोलूँ ना पच्चीस परसेंट तो दिमाग में आना चाहिए एक चौथाई, एक चौथाई मतलब चार, तो छह को चार से डिवाइड देंगे, साठ को चार से तो पंद्रह, डेढ़ लाख, तो आंसर आ गया डेढ़ लाख। क्लियर है यहाँ तक? डेढ़ लाख में से पचास हजार तो इन्होंने पहले ही बना रखा है, पचास हजार तो इन्होंने पहले ही बना रखा है। अब क्वेश्चन खुद कह रहा है कि on that date, class on that date मतलब इकतीस मार्च अठारह, और तो कोई डेट है ही नहीं यहाँ पे, तो इकतीस मार्च अठारह को कंपनी एक लाख रुपए डीआरआर में डालेगी। लो कर दिया question, surplus statement of P and L account debit to debenture redemption reserve एक लाख। क्लियर है यहाँ तक? ये आंसर आ गया एक लाख रुपए। क्लियर है यहाँ तक? अब आगे पढ़ते हैं। It also decide to redeem तीन लाख रुपए के डिबेंचर और तीस जून। मेरी बात सुनो ध्यान से, सुनो सुनो सुनो, तीस जून को तीन लाख रुपए रिडीम करेंगे। सर Redemption की एंट्री तो हमको पता है, Redemption की एंट्री अलग है, उसका किसी से मिक्स मत करने बैठ जाना। Redemption की एंट्री अलग होती है, percentage debenture to debenture holder, debenture holder to bank, इसको किसी से मिक्स मत कर देना। ये दो एंट्री तो Redemption की है, डीआरआई की अलग एंट्री होगी, डीआरआर की अलग एंट्री होगी। तो ये तो हो गया एंट्री। अब हम करेंगे इन्वेस्ट। तो इन्वेस्ट कितना करना होता है? जितना आप रिडीम करोगे। इन्वेस्टमेंट कितना करना होता है? जितना आप रिडीम करोगे उसका पंद्रह परसेंट। तो तीन लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा? पैंतालीस हजार। छह लाख डिबेंचर हैं, लेकिन अभी आप रिडीम कितना करोगे? ओनली फिफ्टीन परसेंट, वो भी जो इस साल रिडीम होने वाला है। तो तीन लाख का जो पंद्रह परसेंट क्लास बनता है, तीन लाख का पंद्रह परसेंट वो बनेगा क्लास पैंतालीस हजार। तीन लाख का पंद्रह परसेंट जो बनेगा वो बनेगा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड। थ्री लाख का फिफ्टीन परसेंट जो बनेगा क्लास आपका वो बनेगा पैंतालीस हजार रुपए। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तीन लाख का पंद्रह परसेंट पैंतालीस हजार। अब मेरी दूसरी बात सुनो, अब आगे मेरी बात सुनना। अब फिर क्या होगा क्लास, डीआरआर बनाने के बाद हम इसको बेचेंगे। क्लियर है क्लास? इन्होंने, इन्होंने यहाँ पे क्लास एंट्री नहीं पास कर रखी, लेकिन आप यहाँ पे एक और एंट्री पास करोगे। क्या एंट्री पास करोगे बोलो? Bank to DRI.
बैंक टू डीआरआई इन्होंने पास नहीं कर रखी है, बच्चों पर आपको पास करना है, ध्यान रखना। पैंतालीस हजार, क्लियर है। फिर रिडीम करेंगे, परसेंटेज डिबेंचर, डिबेंचर होल्डर तीन लाख, डिबेंचर होल्डर टू बैंक ये भी आ गया तीन लाख। एक लास्ट एंट्री क्या होगा, debenture redemption reserve to general reserve. Class सुनना सब लोग मेरी बात, आपने जो डीआरआर बनाया वो एक लाख का बनाया है। डीआरआर कितना बनाया आपने, एक लाख, सॉरी डीआरआर टोटल कितना बनाया, डेढ़ लाख का। डीआरआर आपने जो टोटल बनाया है वो बनाया कितने का है, डेढ़ लाख का। लेकिन ये जो डेढ़ लाख का डीआरआर आपने बनाया है, ये जो मैं दोबारा लिख रहा हूँ, ये जो डेढ़ लाख का डीआरआर आपने बनाया है ये कितने डिबेंचर पे बनाया है क्लास, ये छह हजार डिबेंचर पे बनाया है। अभी कितना रिडीम कर रहे हैं, तीन हजार, तो फिफ्टी परसेंट ना, तो डीआरआर टू जीआर में कितना जाएगा, फिफ्टी परसेंट जाएगा, और फिफ्टी परसेंट कितना बनता है, सेवेंटी फाइव। देखो सीधी सी बात है, अगर आप डिबेंचर Redemption अभी आधा कर रहे हो, अभी आधे डिबेंचर को आपने रिडीम किया है, तो डीआरआर तो पूरा बनता है, लेकिन जो डीआरआर टू जनरल रिजर्व है उसमें हम लोग आधा ही डालेंगे। तो अगर आप अभी छह लाख में से तीन लाख के डिबेंचर रिडीम कर रहे हो तो डीआरआर टू जीआर में भी उतना ही आएगा, पिचहत्तर हजार, डेढ़ लाख का आधा पिचहत्तर हजार। I hope all clear class, entry सब लोग बना लोगे ना, क्लास क्लियर हो गया सबको? प्लीज जरा मुझे बताओ। अमित बिल्कुल सही है, डेढ़ लाख का फिफ्टी परसेंट आधा, मतलब जो जीआर में डालते हैं ना अमाउंट हम लोग जीआर में, वो हम उतना ही डालते हैं जितना हम रिडीम करते हैं कमिंग ईयर में। ओके चलो सबका सही हो गया क्लास, वेरी गुड। इसको आज बना लेना, कोशिश करना कि आज ही खत्म हो जाए, क्योंकि फिर कैश फ्लो आएगा। कैश फ्लो आपका आठ नंबर का है, ध्यान रखना, और मेरा टारगेट है कम से कम छः लेने का, आठ में से, आठ में से मिनिमम छः, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन आते हैं, उसमें से कम से कम एक, और छः नंबर वाले में थोड़ी गलती हो गई तो उसमें से पाँच, एटलीस्ट छः नंबर खींचना है आठ में से। बट आगे की बात छोड़ो, पहले इसे ख़त्म करो, उसके बाद आज इसे ख़त्म करना। और सुनो, एक आध क्वेश्चन में दिक्कत होती है ना तो घबराया मत करो, उसके चक्कर में कॉन्सेप्ट मत खराब करो, पढ़ाई मत छोड़ दिया करो, उस क्वेश्चन को छोड़ो और आगे बढ़ो। चलो अब बच्चों ने पूछा मुझसे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो सब लोग आ जाओ जरा क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। कम टू क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सब लोग थर्टीन क्वेश्चन पे आ जाओ, सब लोग आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। Come to question number thirteen, clear है यहाँ तक? अब थर्टीन क्वेश्चन में ना एक, एक और एक्स्ट्रा एंट्री इन्होंने टैक्स का भी बोल दिया, आप सुनते जाना अच्छे से, कोई मुश्किल काम नहीं है, हो जाएगा, अभी मैं करा भी दूंगा, डोंट वरी। आ जाओ जरा, आ जाओ क्वेश्चन पढ़ते हैं। गोदरेज लिमिटेड ने बीस हजार डिबेंचर इशू किया है, सौ का एक। गोदरेज लिमिटेड ने कितने डिबेंचर इशू किए हैं क्लास? गोदरेज लिमिटेड ने बीस हजार डिबेंचर इशू किया है और सौ का एक है।
जो ड्यू फॉर Redemption है, यानी कि Redemption के लिए रह रहा है। एक बात बच्चे पूछते हैं मुझसे कि सर आपने क्वेश्चन नंबर नाइन में इशू की एंट्री पास क्यों नहीं करी? तो मैं उनसे पूछता हूं, क्या क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि कंपनी डिबेंचर इशू कर रही है? क्या ऐसा लिखा है कि डब्ल्यू लिमिटेड इशूड इतने डिबेंचर? क्या ऐसा लिखा है? नहीं यार, जब इशू के लिए लिखा ही नहीं है तो मैं क्यों इशू की एंट्री पास करूं, खुद सोचो। उसी तरीके से जो एंट्री बोलेगा हम सिर्फ उसी की एंट्री पास करेंगे। इशू का अगर नहीं बोला तो आप इशू की एंट्री बिना मतलब पास नहीं करोगे। ओके, नेक्स्ट, गोदरेज लिमिटेड है, उन्होंने बीस हजार डिबेंचर इशू किए हैं, सौ का एक, ड्यू फॉर Redemption इकतीस अगस्त अठारह। सर इकतीस अगस्त अठारह से पहले जो डेट आती है वो आती है इकतीस मार्च अठारह, सत्रह नहीं आती, ध्यान रखना, सत्रह मत बोलना। इकतीस अगस्त अठारह से पहले जो डेट आती है वो आती है इकतीस मार्च अठारह। तो इकतीस मार्च अठारह को डीआरआर बनेगा, एक अप्रैल अठारह को डीआरआई बनेगा, ये सब आपके दिमाग में चल जाएगा। आगे पढ़ते हैं। अच्छा, साढ़े तीन लाख रुपए पहले से पड़ा हुआ है इनके पास, अच्छी बात है, साढ़े तीन लाख अगर पहले से पड़ा हुआ है, और इन्वेस्टमेंट ये एक चार सत्रह को कर रहे हैं, वैसे तो एक चार अठारह को करना चाहिए मेरे हिसाब से, बट क्वेश्चन को थोड़ी काटेंगे। जब क्वेश्चन कह रहा है एक अप्रैल सत्रह को करो तो एक अप्रैल सत्रह को कर देंगे, कोई बात नहीं। अच्छा एक मुझे बात बताओ, अगर डीआरआर के एक दिन बाद डीआरआई बनता है तो डीआरआई से एक दिन पहले डीआरआर बनेगा, ये तो कॉमन सेंस है। तो आप क्या समझोगे सर, एक चार सत्रह को अगर डीआरआर बना है, डीआरआई बना है, तो इकतीस मार्च, इकतीस मार्च सत्रह को क्या बना देना है, डीआरआर बना देना है। ऐसा क्वेश्चन क्या रहा है कि इकतीस मार्च सत्रह को तुमको क्या कर देना है, डीआरआर बना देना है। चलो ठीक है, हम कर देंगे इन्वेस्ट। कह रहे हैं कि कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से इन्वेस्ट कर दो, तो ठीक है, कंपनी एक्ट 2013 कहता है हमें पंद्रह परसेंट इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो हम कर देंगे पंद्रह परसेंट इन्वेस्टमेंट। किसमें करेंगे, एक एफडी में कर देंगे जिसपे छह परसेंट का ब्याज मिलेगा। लो बोल दिया इन्होंने कि हम एक एफडी कराएंगे जिसपे हमको ब्याज मिलेगा कितना, छह परसेंट। लेकिन जब हम उस पे ब्याज लेंगे तो सरकार उस ब्याज पे टैक्स चार्ज करेगी। लो अगर हम पैसा कमा रहे हैं तो सरकार को पसंद नहीं आ रहा, सरकार कह रही है कि आप ब्याज कमा रहे हो तो भैया टैक्स दो। ठीक है जी, सरकार को हम दस परसेंट का टैक्स दे देंगे, जिसको बोलते हैं टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। और आप सबको याद होगा डिबेंचर चैप्टर में मैंने पढ़ाया हुआ है आपको। ओके, बाकी कह रहे हैं कि इसकी जो मैच्योरिटी है, यानी जो हमने ये एफडी कराई है ना, वो एक साल की कराई है, इकतीस मार्च अठारह को इसको बेच देंगे। चलो सारी चीज़ ठीक है और हम अपना क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। ओके चलो सुनो मेरी बात, कितने डिबेंचर रिडीम कर रहे हो सर? बीस हजार। एक की कीमत कितनी है? सौ, तो अमाउंट कितना बनेगा?
बीस हजार इंटू सौ कितना बनेगा? बीस लाख रुपए। तो बीस हजार डिबेंचर हम कर रहे हैं क्लास रिडीम, एक की कीमत सौ है तो बीस हजार इंटू सौ कितना बनेगा क्लास? बीस लाख रुपए। बीस हजार डिबेंचर रिडीम कर रहे हैं, सौ का एक, तो कितना अमाउंट बनेगा बोलो? अमाउंट बनेगा बीस लाख रुपए। अब जो डी आर आर बनाना है वो इस बीस लाख का पच्चीस परसेंट बनाना है, तो बोलो बीस लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनता है? पांच लाख, है कि नहीं? बीस लाख का पच्चीस परसेंट कितना बनेगा? पांच लाख। लेकिन लेकिन सुनो, कितना पहले से बना रखा है? साढ़े तीन लाख। बनना कितना चाहिए? पांच लाख, लेकिन कितना पहले से बना रखा है? साढ़े तीन लाख। तो हम और कितना बनाएंगे डी आर आर? और बनाएंगे डेढ़ लाख रुपए। और बनाएंगे कितना क्लास? डेढ़ लाख। बात समझ आ गई होगी, सीधी सी बात है। साढ़े तीन लाख पहले से बना रखा है तो हम और कितना बना देंगे? डेढ़ लाख और बना देंगे। चलो ये बात तो आगे समझ। अब सुनो, अच्छा इन्वेस्ट कितना करना है? सर इन्वेस्ट करना होता है पंद्रह परसेंट, इन्वेस्ट करना होता है पंद्रह परसेंट, तो बीस लाख ही का ही उसी अमाउंट का पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? तीन लाख। जो जी हम इन्वेस्ट कितना कर देंगे? तीन लाख कर देंगे। किसी को कोई दिक्कत परेशानी है यहाँ तो बता दो, पूछ लो क्लास, सबको क्लियर है। मुझे डी आर आई का अमाउंट बताओ, बीस लाख का पंद्रह परसेंट, बीस लाख का पंद्रह परसेंट कितना बनेगा? तीन लाख। तो यानी जो डी आर आई बनेगा वो बनेगा तीन लाख, और जो डी आर आर है वैसे तो वो पाँच लाख बनना चाहिए, पर साढ़े तीन लाख पहले से बना रखा है तो डेढ़ लाख और बना देंगे। चलो अब इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं जरा। इस क्वेश्चन को तो मैं पूरा ही सॉल्व करा देता हूँ अच्छे से। देखो एंट्रीज अगर आपने दिमाग में सेट कर रखी हैं तो बस उन्हीं एंट्रीज का यूज होना है। एंट्रीज समझ लो हथियार है, अब उन हथियार को जहां जरूरत पड़ेगा वहां हम यूज कर लेंगे। तो लाइन बाय लाइन क्लास करते हैं जरा। सबसे पहले हम क्या करें, देखो इन्होंने कहीं भी इस क्वेश्चन में बोला है कि इसने इशू किया है, नहीं। और दूसरी बात, आप रिक्वायरमेंट पे जाओ, ऐसा नहीं तीन नंबर के क्वेश्चन में आधा घंटा लगा दो। पूछा क्या है क्लास आपको, Redemption की एंट्री पास करनी है, तो लाइन बाय लाइन हम Redemption की एंट्री अब पास करेंगे। मेरी बात को सुनना, इकतीस अगस्त को रिडीम हो रहा है और हमें जो डी आर आर बनाना है वो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले जो डेट आएगी इकतीस मार्च, पहली डेट आएगी इकतीस मार्च सत्रह को डी आर आर बनेगा। एंट्री क्या होगी, statement of P and L account debit to D R R. आप ही ने तो कहा था डेढ़ लाख बनेगा, आप ही ने कहा था डेढ़ लाख बनेगा, लेकिन ध्यान रखना जब क्लोज करेंगे तो D R R to general reserve पूरा कर देंगे। जब हम क्लोज करेंगे ना डी आर आर को तो D R R to general reserve पूरा लिखेंगे, कितना, पांच लाख रुपए, साढ़े तीन लाख पहले से पड़ा हुआ है, डेढ़ लाख और डाल दिया तो टोटल कितना हो गया, पांच लाख। अब सुनो, एक चार सत्रह को इन्वेस्ट किया, इन्वेस्ट करने की एंट्री बोलो फटाफट, डीआरआई टू बैंक। आप सब लोग खुद ही बोल रहे हो तीन लाख, कैसा आया पता है ना, पंद्रह परसेंट, किसका, बीस लाख रुपए का, पंद्रह परसेंट आ गया तीन लाख, तीन लाख। अब सुनो सब लोग, अब सुनो, अब हम रिडीम जो करेंगे क्लास, अब हम जो रिडीम करेंगे वो रिडीम की डेट क्या है क्लास, इकतीस अगस्त अठारह, लेकिन मैच्योरिटी डेट क्या है, इकतीस मार्च अठारह। सब लोग ध्यान से सुनना अब यहाँ पे, इकतीस मार्च अठारह को, इकतीस मार्च अठारह को हम क्या करने वाले हैं क्लास, इकतीस मार्च अठारह को इसको बेचने वाले हैं। बहुत ध्यान से सुनना क्लास, बहुत ध्यान से। तो bank account debit to DRI, sir अभी तक तो हम यही करते थे, bank account debit to DRI तीन लाख, तीन लाख, अभी लिखना मत, अभी लिखना मत, अभी तक तो हम यही करते थे, bank account debit to DRI तीन लाख, तीन लाख, सर ठीक है, अब क्या गलत हो गया, लेकिन अब हमको इंटरेस्ट भी मिल रहा है, तो आप लिखोगे interest earn, bank account debit to DRR to interest earn. Sir interest कितना मिला है भाई, कितना इन्वेस्ट किए थे सर, तीन लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे। इंटरेस्ट का रेट तो लिखा ही था यहाँ पे छह परसेंट है ना, इंटरेस्ट का रेट कितना है छह परसेंट। क्वेश्चन ढंग से पढ़ना, कोई बच्चा दस मत बोलना गलती से भी, छह परसेंट इंटरेस्ट है, क्वेश्चन ढंग से पढ़ो पहले। तो ये बन गया आपका अठारह हजार रुपए। तो सर क्या हमको तीन लाख अठारह हजार रुपए मिलेगा ब्याज को मिलाकर? तीन लाख अठारह हजार मिलेगा ब्याज को मिलाकर? नहीं, तीन लाख नहीं, अभी आपने इस डेट को बेचा है। क्वेश्चन कह रहा है मैच्योरिटी डेट ये है, अगर आप लेट बेचोगे तो आपको ब्याज भी ज़्यादा मिलेगा ना फिर। तो आपने इस क्वेश्चन में सिर्फ इसी क्वेश्चन, वैसे तो हम हमेशा डी जो Redemption की डेट पे ही बनाते थे ये वाले एंट्री, लेकिन इस क्वेश्चन में कह रहा है इकतीस मार्च अठारह को हमने क्या कर दिया, मैच्योरिटी हो गई हमें, तो इकतीस मार्च अठारह को ही पैसा मिलेगा और दो तीन महीने बाद फिर हम पेमेंट कर देंगे अगस्त में। पर लेकिन सर हमको पैसा जो है वो कम मिलेगा, क्यों? क्योंकि सरकार क्या काट लेगी, टीडीएस। तो आप अकाउंट डेबिट करोगे, टीडीएस अकाउंट डेबिट, तो आप एंट्री क्या पास करोगे, बैंक में पैसा आया, सर टीडीएस कितना कटेगा, अच्छा मुझे बताओ आपने ब्याज कितना कमाया, सर ब्याज तो अठारह परसेंट कमाया, और सरकार का टीडीएस कितना है दस परसेंट, ब्याज का दस परसेंट, तो अठारह सौ रुपये सरकार टैक्स ले लेगी, तो तीन लाख सोलह हजार दो सौ रुपये हमारे पास आएगा, तीन लाख सोलह हजार दो सौ रुपये, अठारह सौ रुपये सरकार टैक्स ले लेगी और तीन लाख का आपका डीआरआई हो गया और इंटरेस्ट जो है वो आपका बन गया अठारह हजार का। बच्चे कहते हैं सर पहले जैसी कराओ ना, अलग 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 करा दो, ये आपने क्या कर दिया। तो चलो उन लोगों के लिए, कमजोर बच्चों के लिए मैं बता देता हूँ। तो आप पहले क्या करते, सुनो मेरी बात, पहले क्या करते आप सर, पहले हम करते बैंक टू डीआरआई, आज तक हम यही करते आ रहे थे।
लोग खुश रहो, बैंक टू डीआरआई लिख लो, तीन लाख, खुश हो गए तीन लाख। अब सुनो, अब जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसकी एक और एंट्री पास करो। इंटरेस्ट की एंट्री क्या होती है, इलेवेंथ क्लास से पढ़ते हो, बैंक टू इंटरेस्ट। इंटरेस्ट की एंट्री क्या होती है, बैंक टू इंटरेस्ट। सरकार ने टीडीएस लिया है और टीडीएस खर्चा है और खर्चा डेबिट होता है। इंटरेस्ट कमाया अठारह हजार, सोलह दो सौ लेकिन जेब में आया। क्यों? अठारह कमाया है तो सोलह दो सौ क्यों जेब में आया? सरकार ने टैक्स काट लिया अठारह सौ रुपये, तुम्हारे पास आया सिर्फ सोलह दो सौ। तो आपको दो पसंद है एंट्री, दो एंट्री पास कर लो, एक एंट्री पसंद है एक एंट्री पास कर लो। आगे बात समझ। अब क्या होगा, अब इकतीस अगस्त अठारह को रिडीम कर रहे हैं। रिडीम की एंट्री क्या होती है, प्रीमियम नहीं है इसमें, percentage debenture to debenture holder बीस लाख बीस लाख। फिर अगली एंट्री क्या होगी बोलो, इकतीस अगस्त को एक और एंट्री पास होगी। क्या एंट्री पास होगी, डिबेंचर होल्डर टू बैंक बीस लाख बीस lakh. Sir last entry same इकतीस अगस्त को ही एंट्री पास करोगे, DRR to general reserve, DRR to general reserve. Sir general reserve में कितना पैसा आएगा, तो भैया पाँच लाख आएगा, साढ़े तीन लाख पहले से पड़ा हुआ था, डेढ़ लाख रुपए और डाल दिया, तो हो गया क्वेश्चन। इसी क्वेश्चन को फॉर्मेट में डाल के आपने करना है, जर्नल एंट्री का जो फॉर्मेट है उसमें आपने डाल के इस क्वेश्चन को करना है। I hope कि क्लास ये बहुत अच्छे से मैंने क्लास बहुत मेहनत से आपको समझाया है, आपने अच्छे से इसको क्लास कर लिया होगा। तो ये अपना लास्ट पॉइंट है, यकीन मानो क्लास ये डिबेंचर Redemption ऐसा टॉपिक है ना, क्लास के टीचर इसको हाथ ज़्यादा लगाते नहीं है। एक दो बार कराया ख़त्म बात, जैसे तैसे करके दो चार क्वेश्चन इलस्ट्रेशन वगैरह करा दिए ख़त्म बात। इसको टीचर डरते हैं हाथ लगाने से। लेकिन क्लास मैंने आपको बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट को समझाते हुए बहुत टाइम लेकर, डेढ़ घंटा बहुत होता है क्लास कंटिन्यू बैठ के चिल्लाना, तो यार मेरी मेहनत बेकार मत करना, क्वेश्चन आए तो ज़रूर करके आना। आप इतना ज़रूर लिख के आओगे आपके टीचर को लगेगा हाँ यार बच्चे ने एफर्ट डाला है, बच्चे ने इस चैप्टर को सीखने में एफर्ट डाला है। एक चैप्टर सीखो लेकिन मज़ेदार तरीके से, कुछ टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन होना एलिमिनेट कर देना यार, ज़रूरी है वही आने वाला है पेपर में, समझ रहे हो बात को, उसको एलिमिनेट करके बाकी जो क्वेश्चन है उनको बनाना। ऐसा नहीं कि किसी किताब में चालीस क्वेश्चन और उन दो, दो अलग अलग क्वेश्चन की वजह से आप पूरा चैप्टर खराब कर रहे हो, ऐसा नहीं करना। ओके चलो ये हमारा खत्म हो गया क्लास। आई होप कि आपको सारी चीज़ अब क्लियर हो गई होगी, अब कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन फिर भी मैं आपको एक क्वेश्चन, कभी क्वेश्चन कहेगा कि दो बार में बनाएंगे डीआरआर, तो दो बार में बना लेना, कभी क्वेश्चन बोलेगा चार बार में डीआरआर बनेगा, चार बार में बना लेना। क्लास इलस्ट्रेशन सिक्सटीन जो है क्लास वो आप बनाना अपने आप, कोई समझ में ना आए पॉइंट तो पूछ लेना क्लास। अभी मुझे इस चैप्टर को ख़त्म कराने दो, इलस्ट्रेशन 16 जो है वो वही है आपका ड्रॉ ऑफ लॉट्स के बेसिस पे, वो आप अपने हिसाब से क्वेश्चंस को बना के बना लेना, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होगी, डोंट वरी। और उससे चांसेस बहुत कम है एग्जामिनेशन में। अभी मुझे आज आपको एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन कराना है, तो आप पहले उस पर फोकस करो। हो गया Redemption चैप्टर खत्म, अब बन जाएगा पेपर में, डोंट वरी। आप यकीन नहीं मानते मेरी बात का, अपने कंपार्टमेंट का उठा लो पेपर, आज कंपार्टमेंट का क्वेश्चन उठा लो, बनाओ, ना बने तो मुझे भेजो, मैं बना के दूंगा। कल से कैश फ्लो चालू हो जाएगा, बिल्कुल कल से कैश फ्लो शुरू। और कोई भी बच्चा क्लास मिस नहीं करेगा, ध्यान रखना, सबसे बोल देना मिस मत करना कोई भी, क्योंकि अगर मैं शुरू कर दूंगा ना एक बार बीच में घुसोगे तो समझ नहीं आएगा, और मैं 50 बच्चों का नुकसान नहीं करूंगा किसी एक बच्चे की वजह से, ध्यान रखना। चलो आज तो वैसे खत्म ही है, ठीक है। हाँ क्लास यही सब है, पेपर में यही आता है यार, मैं तुमको 2 लेवल आगे की तैयारी करा रहा हूँ, डोंट वरी, आप परेशान ना हो बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 10 पे आ जाओ। अब क्वेश्चन नंबर 10 क्या है सर, अब सुनते जाना सब लोग अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है, सब लोग 10 पे आ जाओ, छोड़ो चैट बंद कर दो, 10 पे आ जाओ। अब मानसी लिमिटेड ने 6000 डिबेंचर इशू किया है 100 का एक, ओके। मानसी लिमिटेड ने 6000 डिबेंचर इशू किया है 100 का एक, ड्यू फॉर Redemption, यानी कि अभी इशू नहीं किया है, हैड, थोड़ी बहुत इंग्लिश की नॉलेज होगी आपको, तो हैड का मतलब है कि इनके पास हैं पहले से, इन्होंने किए हुए हैं 6000 डिबेंचर, अभी नहीं इशू करा है, कभी इशू किया हुआ था, तो हमको इशू की एंट्री पास नहीं करनी। और 100 रुपये का एक है, Redemption के लिए रह रहा है, कब Redemption होगा, 31 मार्च 19 को। तो सर समझ गए डीआरआर कब बनेगा, डीआरआर बनेगा 31 मार्च 18 को, डीआरआई कब बनेगा, 1 अप्रैल 18 को। बस अब डेट तो परफेक्ट है, डेट में तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। अब आगे सुनो, Assuming that the debentures were redeemed out of profit। अब ये लाइन सर क्या लिख दी गई है, अभी तक किसी भी क्वेश्चन में, हमने इतने क्वेश्चन बनाए, अभी तक किसी भी क्वेश्चन में ये लाइन नहीं लिखी थी। सर ये क्या है, तो आप मेरी बात समझना ढंग से। कभी भी कंपनी अगर debentures को आउट ऑफ प्रॉफिट रिडीम करता है और उनके पास प्रॉफिट का सफिशिएंट अमाउंट है, क्लास सफिशिएंट अमाउंट का मतलब क्या है, जितने रुपए आप डिबेंचर कर रहे हो रिडीम, उतना ही आपके पास प्रॉफिट में भी पड़ा हुआ है, तो उस सिचुएशन में आप चाहो तो 100% अमाउंट भी डीआरआर में बना सकते हो। सर आपने तो कहा था 25%, अगर हम 25% बना दें तो प्लस तो भी ठीक है, नंबर तब भी नहीं कटेंगे आपके, तब भी नहीं कटेंगे आपके। पर मैंने कहा ना किसी किसी टीचर का दिमाग घुमा हुआ होता है, तो इसीलिए कहता हूँ क्लास कि 25% भी सही है, लेकिन कोशिश करना कि अगर आउट ऑफ प्रॉफिट लिखा हो और प्रॉफिट में सफिशिएंट अमाउंट हो आपके पास, तो डीआरआर 100% पूरा का पूरा बना देना। लेकिन डीआरआई तो 15% ही बनेगा और डीआरआर जितना बनेगा उतना ही क्लास क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में 6000 डिबेंचर है, 100 का एक है, तो कितने रुपए आप लौटाना चाहते हो, 6 लाख। लेकिन प्रॉफिट का क्रेडिट बैलेंस, क्लास सुनो, क्रेडिट बैलेंस मतलब क्या होता है? प्रॉफिट। तो कंपनी के पास प्रॉफिट कितने का है? छः लाख। तो इस सिचुएशन में छः लाख का डिबेंचर क्या कर दिया? क्रिएट कर दिया और छः लाख का पंद्रह परसेंट डी आर आई कितना बनेगा? नब्बे हज़ार। तो एक लास्ट पॉइंट था क्लास यही कि अगर कभी आपके पास सफिशिएंट अमाउंट पड़ा हुआ हो तब क्लास उस सिचुएशन में आप जो बनाते हो डीआरआर वो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट बनाते हो। सर सफिशिएंट अमाउंट किसको कहते हैं? जब मुझे दस लाख रुपए लौटाने हैं और दस लाख का मुनाफा पड़ा हुआ है तो क्यों ना डिबेंचर होल्डर को खुश करने के लिए हम हंड्रेड परसेंट बना दे डीआरआर में। अगर आपके माँ बाप बोलेंगे कि बेटा तुम्हारे कॉलेज की फीस दो लाख रुपए और देखो मैंने गुल्लक में दो लाख रुपए जोड़ रखे हैं, तो आप सेफ हो जाओगे ना, हाँ यार मेरे पापा मेरे कॉलेज में एडमिशन करा देंगे। एग्जैक्टली वही, ठीक है। आउट ऑफ कैपिटल में तो बनाते ही नहीं है, आउट ऑफ कैपिटल में डीआरआर बनेगा ही नहीं, ये तो खैर आउट ऑफ प्रॉफिट लिखा है। खैर क्वेश्चन नहीं, देखो मैं आपको जो कराता हूँ ना वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होता है। अब क्वेश्चन में भी, अब देखो एक भी क्वेश्चन ऐसा मिला ही नहीं आउट ऑफ कैपिटल वाला, तो अगर कल को आ जाए तो मत बनाना डीआरआर उसमें, ओके। चलो आज हमने अपना चैप्टर खत्म कर लिया, अभी हमारे पास पंद्रह मिनट बचा हुआ है, तो सब लोग जरा बहुत ध्यान से आखिरी क्वेश्चन समझना। अब ये सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, लेकिन सुनो मैं आपको बोल रहा हूँ ये सब मत बनाना आप, ये सब मत बनाना, सिर्फ इक्कीस बना लेना, सिर्फ इक्कीस बना लेना। देखो याद आया कुछ, कुछ याद आया इसको देख के? कुछ याद आया होगा आपको इसको देख के? अभी करवाया था बिल्कुल यही क्वेश्चन है। लो तो मैंने आपको क्वेश्चन एग्जाम्पल तो करा ही दिया था, आपको ग्रुप में भेज भी दिया था, तो ये वाला क्वेश्चन आप बनाना और कोई मत बनाना, क्लास जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हो टाइम है बना लेना, लेकिन डोंट वरी नहीं पूछा आएगा, सेफ हो। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, और मैं ये क्यों करा रहा हूं, क्योंकि ये पेपर 2015 में पूछा गया था। तो आज के 15 मिनट में आखिरी क्वेश्चन हम लोग बनाने वाले हैं। तो ये 2015 में आपको पूछा गया था, तो सब लोग जरा अच्छे से समझ लो, 2015 में आपको पूछा गया था। क्लियर है यहाँ तक? चलो कम टू क्वेश्चन नंबर 22। अब क्वेश्चन को जरा अच्छे से समझ लेते हैं। अनन्या लिमिटेड, कहानी सुनो, देखो क्वेश्चन देखो पेपर में कितना घुमाता है आपको, आप जरा सुन के देखना। अनन्या लिमिटेड है, इनकी ऑथराइज कैपिटल है दस, ये तो ज्यादा अमाउंट है, तीन चार पाँच छह सात करोड़, दस करोड़ रुपए है। कहते हैं दस लाख शेयर इशू करेंगे, सौ का एक, अच्छी बात है। कंपनी के पास पहले से दो लाख शेयर हैं, वो भी अच्छी बात है। कंपनी डिविडेंड देती है हर एक इंसान को तीस रुपए, यानी कि जिन्होंने एक शेयर खरीदा उसको तीस रुपए का डिविडेंड मिलेगा, जिन्होंने सौ शेयर खरीदा उसको तीन हजार का मिलेगा, जिसने हजार का खरीदा उसको तीस हजार का मिलेगा। चलो अच्छी बात है, देते जाओ। द मैनेजमेंट डिसाइडेड, मैनेजमेंट कहता है कि हम एक्सपोर्ट करेंगे अफ्रीकन कंट्री से। आपको पता होगा हमारा एशिया एक कॉन्टिनेंट है, उसी तरीके से अफ्रीका भी एक कॉन्टिनेंट है, उसके अंदर काफ़ी सारे देश आते हैं। तो अफ्रीकन कंट्रीज से हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे, अच्छी बात है, लेकिन एक्सपोर्ट करने के लिए सामान बनाना पड़ेगा और सामान बनाने के लिए जगह चाहिए, लेबर चाहिए, मशीन चाहिए, स्टॉक चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, तो उसके लिए पैसा चाहिए, पैसा। तो जो फाइनेंस मैनेजर है, जो फाइनेंस मैनेजर है उनका, वो कहते हैं, फाइनेंस मैनेजर क्लास कहते हैं, वेरी गुड जिन्होंने बना लिया है, कि हम ये ऑल्टरनेटिव प्रपोजल है, मतलब हम ये प्रस्ताव रखते हैं कि हम शेयर इशू कर सकते हैं पैसों के लिए, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ शेयर इशू कर दे दस रुपए के भाव से, या सीधे बैंक से लोन ले लेंगे बारह परसेंट के ब्याज से, या डिबेंचर इशू कर देंगे नौ परसेंट के इंटरेस्ट से। तो मैं आपको बता दूं क्लास, यहाँ तक आपने जो क्वेश्चन पढ़ा है ना, यहाँ तक हमारा क्वेश्चन किसी काम का नहीं है, और अधिकतर बच्चे इतना क्वेश्चन पढ़ के क्विट कर देते हैं, कहते हैं छोड़ यार ये पता नहीं क्या आ गया, मास्टर को दो चार गाली देते हैं यार, इसने तो कभी कराया भी नहीं, पता नहीं कैसे कैसे क्वेश्चन आ जाते हैं, हमको ये तो कभी क्लास में पढ़ाया भी नहीं है। क्लास ये आपको कभी पढ़ना भी नहीं था, ये आपका किसी काम का नहीं है। क्वेश्चन शुरू होता है यहाँ से। After evaluating these alternative the company decide to issue एक लाख डिबेंचर ऑन एक अप्रैल 2008। तो कंपनी एक अप्रैल 2008 को एक लाख डिबेंचर इशू करती है 100 वाले, लेकिन ये डिबेंचर चार किस्तों में पेमेंट होगी और पेमेंट की शुरुआत कब होगी? At the end of third year. बात समझना, मैंने पब्लिक को डिबेंचर इशू कर दिए आज, अगले साल कोई पेमेंट नहीं की, अगले साल कोई पेमेंट नहीं की, तीसरे साल के एंड में, तीसरे साल के एंड में उनको दस लाख रुपए लौटा दिए, चौथे साल के एंड में बीस लाख रुपए लौटा दिए, पांचवें साल के एंड में तीस लाख रुपए लौटा दिए, छठे साल के एंड में चालीस लाख। सर जरा जोड़ना इनको, चालीस तीस सत्तर बीस नब्बे दस सौ, सौ लाख। और हमने इशू भी कितना किया है, एक लाख डिबेंचर सौ का एक, तो सौ लाख आपने इशू कर दिया और सौ लाख आपने रिडीम कर दिया। फर्क सिर्फ इतना है कि रिडीम आपने एक बार में नहीं किया है, थोड़ा थोड़ा करके रिडीम किया है, पहले दस लाख, फिर बीस लाख, फिर तीस लाख और फिर चालीस लाख। ओके, तो सर अब आ गया क्वेश्चन समझ में ये पूरा कि हमने डिबेंचर इशू किया डिस्काउंट में और उसको हमने क्या कर दिया, रिडीम कर दिया। पर आपको पूछा क्या है, prepare nine percent debenture account till the date of debenture redeem. तो हमें एक अकाउंट बनाना है, तो आ जाओ क्लास सब लोग। नाइन परसेंट मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है, सुनते चले जाना और घर पे बनाना भी।
पेपर बहुत नज़दीक है, ध्यान रखना, कभी भी डेट आ सकता है, भगदड़ मच जाएगी, तब पढ़ नहीं पाओगे। प्लीज़ बी सीरियस। मैं आपको बार बार कहता हूँ, वो दिन याद करो जब आपने रिजल्ट देखा था, कितना दुख हुआ था। अगर वही दुख दोबारा लेना चाहते हो तो मजे लो, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई समस्या नहीं है, मेरा कुछ नहीं जाएगा, थोड़ा सा दुख होगा बस, वो भी थोड़ा सा, लेकिन आपके माँ बाप को सोचो कितना दुख होगा। जिसने पैदा किया उसकी खुशी के लिए इतना नहीं कर सकते आप, तो फिर ज़िंदगी झंड है आपकी। आते हैं जरा इस पे। आफ्टर इवैल्यूएटिंग, हाँ सुनो, अब मुझे हजार सर आपने तो अकाउंट अब तक सिखाया ही नहीं है, अकाउंट की जरूरत भी नहीं है, एंट्री से पोस्टिंग कर देनी है बस, आपने एंट्री करनी है पोस्टिंग। सर एक लाख डिबेंचर है, सौ का एक है, लेकिन इशू किस पे हुआ? नाइन्टी फाइव पे। इशू किस पे हुआ है? नाइन्टी फाइव पे। सौ का एक है, लेकिन इशू किस पे हुआ है? नाइन्टी फाइव पे। तो इशू करने की एंट्री क्या होती है? Bank account debit to debenture application. अच्छा बच्चों सुनो, आपको एंट्री किसकी करनी है? परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट बनाना है। आपको कौन सा अकाउंट बनाना है? Percentage debenture account. तो उन्हीं चीजों की पोस्टिंग करना, उन्हीं ले उन्हीं एंट्री की पोस्टिंग करना जिनमें परसेंटेज डिबेंचर आ जाए, ध्यान रखना, उन्हीं एंट्री की पोस्टिंग। तो सर ये एंट्री तो किसी काम की नहीं है, मैं तो रफ में कर रहा हूँ। अगली एंट्री क्या होगी? डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट पिचानवे lakh, discount on issue debit पाँच lakh, two nine percent debenture में फेस वैल्यू आता है हंड्रेड लैक्स, ठीक है। तो इस एंट्री की पोस्टिंग होगी। मुझे डेट बता देना कब इशू किया है। सर इशू किया है एक अप्रैल आठ, तो एक अप्रैल आठ को इसकी पोस्टिंग करेंगे। चलो लेजर पोस्टिंग बताओ जल्दी से। एप्लीकेशन में डिस्काउंट में टू परसेंटेज डिबेंचर और परसेंटेज डिबेंचर में क्या लिखोगे? परसेंटेज डिबेंचर में लिखोगे बाई डिबेंचर एप्लीकेशन और by discount on issue of debenture 95 lakhs 5 lakh, total हो गया 100 लाख। क्या आपने इस साल के एंड में कोई पेमेंट करी है? क्या आपने इस साल के एंड में कोई पेमेंट करी है? सर नहीं करी कोई पेमेंट, बस खत्म। फिर आज का जो सीडी है वही अगले साल का क्या बनेगा? सर बीडी। बहुत आसान है ये। क्या इस साल कोई पेमेंट करी है आपने? सर कोई पेमेंट नहीं करी। बात को समझना। फिर अगले साल एक चार बीस सीडी क्या बन जाएगा? बीडी। सीडी बन जाएगा बीडी।
हंड्रेड लैक्स। अब क्या करना है सब लोग जरा सुनना, अब क्या करना है। अब सर इस साल के एंड में यानी कि 31 मार्च 2021 को हम पेमेंट करेंगे। सर कितनी पेमेंट करेंगे? पहले 10 लाख, तीसरे साल के एंड में 10 लाख पे करेंगे। तो सर पेमेंट की एंट्री क्या होती है? Percentage debenture to debenture holder. कितना पेमेंट करेंगे? 10 लाख। अगले एंट्री तो बैंक की है, पर हमको अकाउंट कौन सा बनाना है? हमको अकाउंट बनाना है परसेंटेज डिबेंचर का। तो उस एंट्री की पोस्टिंग नहीं होगी, इसकी पोस्टिंग होगी। तो बोलो इसकी लेजर पोस्टिंग क्या करोगे? Come on ledger posting. Percentage debenture के डेबिट में क्या लिख दोगे? To debenture holder. Percentage debenture के डेबिट में क्या लिख दोगे? To debenture holder. कितनी पेमेंट कर दी? पेमेंट कितनी करी? 10 लाख की। तो अब जो सीडी आएगा वो कितना आएगा? 90 लाख। फिर 1 अप्रैल 2021 को यही सीडी क्या बन जाएगा? बीडी, 90 लाख। फिर कितनी पेमेंट करी 31 मार्च 2022 को? जो पेमेंट करते हैं वो किस नाम से आता है? टू डिबेंचर होल्डर, वो कर दी 20 लाख। 90 में से 20 जाएगा तो 70 लाख। फिर 1/4/22 को यही सीडी क्या बन जाएगा? बीडी, 70 लाख। फिर 31 मार्च 23 को टू डिबेंचर होल्डर कितनी पेमेंट करी थी? तीसरी किस्त कितने की थी? 30 लाख की। तो बैलेंस कितना बचेगा? 40 लाख। ये बैलेंस आ जाएगा टू बैलेंस सीडी। फिर 1 अप्रैल 23 को ये सीडी बन जाएगा बाई बैलेंस बीडी 40 लाख। और आखिरी किस्त, आखिरी जो किस्त है, आखिरी किस्त आपको तो पता ही है 40 लाख की थी, तो ये बराबर आ जाएगा। इसका मतलब हिसाब किताब निपट गया, बराबर आ गया, इसका मतलब हिसाब किताब निपट गया। ये हो गया हमारा पूरा टॉपिक, पूरा क्वेश्चन अच्छे से फिनिश।
तो आज ही क्लास में बस इतना ही। ये आप देख लो, पेमेंट जैसे जैसे हुई थी मैंने वैसे वैसे कर दिया है। पेमेंट हुई पहले दस लाख, बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, तो मैंने भी उसी तरीके से पेमेंट इस तरीके से पूरा का पूरा कर दिया है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। आप घर पे एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करना बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। अच्छे से अंडरस्टैंडिंग के लिए घर पे प्रैक्टिस ज़रूरी है, ध्यान रखना। इन क्वेश्चनों को अभी मैं बना रहा हूँ तो सब अच्छा लग रहा होगा, हाँ सर आ रहा है, सही है, लेकिन एक्चुअल कमी तभी पता चलेगी जब आप इसे खुद बनाओगे। तो आई रिक्वेस्ट, आज हमने debentures चैप्टर पूरा फिनिश किया, Redemption चैप्टर, और इस साथ company अकाउंट हमारा फिनिश हो गया। उम्मीद है आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे इसकी, अच्छे से तैयारी करोगे, ताकि नेक्स्ट क्लास में हम कैश फ्लो स्टार्ट कर सकें। ठीक है, कोई डाउट होगा उसकी डाउट क्लास भी रखूंगा, पर आप अपनी तरफ से काम फिनिश करो, फिर हम लोग डाउट क्लास लेंगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं। तब तक के लिए take care, bye bye, all the best. बना जरूर लेना।